8 अगस्त के Gurukulprep डेली पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। भारत छोड़ो आंदोलन दिवस 8 अगस्त। भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को Mahatma Gandhi द्वारा शुरू किया गया था। यह आंदोलन अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी एआईसीसी के बॉम्बे सत्र में शुरू किया गया एक जन आंदोलन था। गांधी जी ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ निर्णायक लड़ाई के लिए देशवासियों को करो या मरो का स्पष्ट आह्वान किया। हर साल 8 अगस्त को भारत छोड़ो दिवस मनाया जाता है, जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक निर्णायक क्षण था। यह दिन उन स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने का भी अवसर है, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है। अपडेट दो, समझौता। भारत ने बिम्स्टेक से मुक्त व्यापार समझौते पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने सुझाव दिया कि बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी एवं आर्थिक सहयोग पहल बिम्स्टेक के साथ सदस्य देशों को प्रस्तावित मुक्त व्यापार समझौते पर फिर से विचार करना चाहिए, क्योंकि समझौते को लेकर बातचीत बहुत धीमी गति से आगे बढ़ रही है। समूह 2004 से प्रस्तावित मुक्त व्यापार समझौते एफटीए पर बातचीत कर रहा है। मंत्री ने कहा, सदस्य पूर्ण मुक्त व्यापार समझौते के बजाय अधिमान्य व्यापार समझौते पर बातचीत करने के बारे में सोच सकते हैं। अब तक 20 से अधिक दौर की वार्ताएं हो चुकी हैं। यह आखिरी बार 2018 में आयोजित किया गया था। अपडेट तीन, नियुक्ति। सरकार ने एसबीआई अध्यक्ष के रूप में Challa Sreenivasulu Setty को नियुक्त किया। केंद्र सरकार ने भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में Challa Sreenivasulu Setty और प्रबंध निदेशक के रूप में राणा आशुतोष कुमार सिंह की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है, जहां वर्तमान अध्यक्ष दिनेश कुमार खारा 28 अगस्त को सेवानिवृत्त होने वाले हैं। इसके अतिरिक्त एसबीआई के वर्तमान उप प्रबंध निदेशक डीएमडी राणा आशुतोष कुमार सिंह को नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति उनके पदभार ग्रहण करने की तारीख से प्रभावी होगी। एसबीआई के अनुसार Challa Sreenivasulu Setty जनवरी 2020 में प्रबंध निदेशक के रूप में एसबीआई के बोर्ड में शामिल हुए और वर्तमान में बैंक के अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग, वैश्विक बाजार और प्रौद्योगिकी विंग की देखरेख करते हैं।
अपडेट चार, banking. Capital Small Finance Bank और Edelweiss लाइफ Bancassurance के लिए साझेदार बने। Capital Small Finance Bank Limited CSFB और Edelweiss Life Insurance ने एक बैंकाश्योरेंस टाई अप में प्रवेश किया है। यह रणनीतिक साझेदारी सीएसएफबी के ग्राहक आधार को Edelweiss Life Insurance के जीवन बीमा उत्पादों तक पहुंचने में सक्षम बनाएगी, जिससे उनकी वित्तीय सुरक्षा की आवश्यकता पूरी होगी। इस व्यवस्था का उद्देश्य अपने ग्राहकों को Edelweiss लाइफ के डिजिटल प्लेटफॉर्म और सर्विस टचपॉइंट तक पहुंच प्रदान करके सीएसएफबी के जीवन बीमा लाभ को बढ़ाना है। आज सीएसएफबी की 177 शाखाएं हैं और इस टाई अप के साथ Edelweiss लाइफ के सभी उत्पाद इन शाखाओं में बैंक के ग्राहकों के लिए उपलब्ध होंगे। अपडेट पाँच, पुस्तकें। पी राजीव के चयनित निबंधों का विमोचन। सीपीआईएम पोलित ब्यूरो के सदस्य एम ए बेबी ने कहा कि पढ़ना किताबों तक सीमित नहीं होना चाहिए, बल्कि इसमें समाज भी शामिल होना चाहिए। वे Kochi में एक समारोह में उद्योग मंत्री पी राजीव की पुस्तक Selected Essays के विमोचन के बाद बोल रहे थे। श्री बेबी ने कहा कि श्री राजीव पाठकों को जटिल विषयों को समझने में मदद करने के लिए एक सरल और मूल भाषा विकसित करने में सफल रहे हैं। लेखक और आलोचक सुनील पी इलैडम ने पुस्तक की पहली प्रति स्वीकार की। हरिथम बुक्स द्वारा प्रकाशित इस पुस्तक में मंत्री द्वारा समाचार पत्रों और पत्रिकाओं में लिखे गए 127 निबंध और उनके भाषण भी शामिल हैं। अपडेट छह अंतर्राष्ट्रीय नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस बांग्लादेश अंतरिम सरकार का नेतृत्व करेंगे। नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना के पद छोड़ने और उनके शासन के खिलाफ बड़े पैमाने पर विद्रोह, जिसमें ज्यादातर छात्र थे, के बीच बांग्लादेश से भागने के बाद देश की अंतरिम सरकार का नेतृत्व करेंगे। राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन के प्रेस सचिव जॉयन आबेदीन ने यह घोषणा की। आबेदीन ने यह भी कहा कि यूनुस सरकार के अन्य सदस्यों के बारे में राजनीतिक दलों और अन्य हितधारकों के साथ चर्चा के बाद जल्द ही फैसला किया जाएगा। विरोध प्रदर्शन शुरू होने के बाद से देश में फैली हिंसा में मरने वालों की संख्या बढ़कर 440 हो गई है।
अपडेट सात विविध। Paarl Royals में शामिल हुए Dinesh Karthik सा बीस में पहले भारतीय क्रिकेटर बने। पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज Dinesh Karthik को Paarl Royals ने सा बीस के तीसरे सीजन के लिए साइन किया था, जिससे वह 9 जनवरी से शुरू होने वाली दक्षिण अफ्रीकी लीग में भाग लेने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन गए। कार्तिक उनतालीस वर्ष ने इस साल जून में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया था और तब से इंडियन प्रीमियर लीग की टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने उन्हें मेंटर और बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया है। उनका आखिरी प्रतिस्पर्धी टू जीरो मैच आईपीएल 2024 में आरसीबी के लिए था, जिसके लिए उन्होंने 14 मैचों में एक सौ सत्तासी दशमलव तीन छह की स्ट्राइक रेट से 326 रन बनाए थे। कार्तिक का भारतीय टीम में आखिरी मैच 2022 में ऑस्ट्रेलिया में टू जीरो विश्व कप के दौरान बांग्लादेश के खिलाफ था। अपडेट आठ, राष्ट्रीय सरकार ने फैसला पलटा, LTCG कर के लिए इंडेक्सेशन लाभ बहाल। व्यापक आलोचना के जवाब में सरकार ने गैरसूचीबद्ध परिसंपत्तियों की बिक्री से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन LTCG कर पर इंडेक्सेशन लाभ हटाने के अपने विवादास्पद बजट प्रस्ताव को वापस लेने का फैसला किया है। वित्त विधेयक में किए गए संशोधनों के अनुसार करदाताओं के पास अब इंडेक्सेशन लाभ के साथ 20 प्रतिशत की दर से या 23 जुलाई 2024 से पहले अधिग्रहित संपत्तियों के लिए इंडेक्सेशन लाभ के बिना बारह पाँच प्रतिशत की नई दर पर LTCG कर का भुगतान करने का विकल्प है। करदाताओं से अपेक्षा की जाती है कि वे कम कर राशि के परिणामस्वरूप विकल्प चुनें। अपडेट नौ योजनाएं और समितियां। यूपी और बिहार में नमामि गंगे मिशन दो दशमलव शून्य परियोजनाएं। केंद्र सरकार ने नमामि गंगे मिशन दो दशमलव शून्य के तहत Uttar Pradesh और बिहार में 920 करोड़ रुपए की चार बड़ी परियोजनाओं को पूरा और संचालन शुरू किया है। इन परियोजनाओं से 145 मेगालीटर प्रतिदिन एमएलडी की सीवेज शोधन क्षमता बढ़ेगी और बेहतर सीवर नेटवर्क उपलब्ध होगा। Hybrid annuity PPP HAM model पर आधारित इन परियोजनाओं को एडवांस्ड सीक्वेंसिंग बैच रिएक्टर तकनीक के आधार पर डिजाइन किया गया है और ये नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी द्वारा निर्धारित कड़े मानकों को पूरा करते हैं। इन पहलों से गंगा और उसकी सहायक नदियों की जल गुणवत्ता में पर्याप्त सुधार सुनिश्चित हुआ है।
अपडेट दस, खेल। वजन के कारण पेरिस ओलंपिक से बाहर हुई पहलवान विनेश फोगाट। 2024 पेरिस ओलंपिक खेलों में परम गौरव के शिखर पर भारत की प्रमुख पहलवान विनेश फोगट को फाइनल से कुछ घंटे पहले अयोग्य घोषित कर दिया गया था। विनेश 50 किलोग्राम फ्रीस्टाइल कुश्ती वर्ग में भाग ले रही थीं। उन्हें अपनी स्पर्धा के लिए 50 किलोग्राम वजन सीमा से 100 ग्राम अधिक वजन का पाया गया। विनेश आमतौर पर तिरपन किलोग्राम वर्ग में खेलती हैं, लेकिन पेरिस ओलंपिक के लिए उनका वजन 50 किलोग्राम हो गया है। उसके वजन करने के दूसरे दिन वह लगभग 100 ग्राम के छोटे अंतर से सीमा से अधिक पाई गई थी। भारतीय ओलंपिक संघ आईओए ने उन्हें अयोग्य घोषित करने के खिलाफ अपील की है।